Hello students, welcome to Shine Academy. आज के वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि thales theorem क्या होती है और उसको हम प्रूफ कैसे करते हैं। ये वीडियो ट्रायंगल्स चैप्टर का थर्ड वीडियो है। अगर आपने इससे पहले के दो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आई बटन पर वो वीडियोस आ रहे हैं। मैं बोलूंगा कि पहले आप उन वीडियोस को देख लीजिएगा, तब जाके आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आएगा। thales theorem स्टार्ट करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि thales theorem को basic proportionality theorem भी बोलते हैं, जिसको कि शॉर्ट फॉर्म में bpt बोला जाता है। thales theorem समझने से पहले आपको तीन कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो पता होने चाहिए, जिनकी मदद से हम thales theorem को प्रूव करना सीखेंगे। वो तीन कॉन्सेप्ट्स क्या हैं वो मैं आपको पहले समझा देता हूं। कॉन्सेप्ट नंबर वन है कि ट्रायंगल का अगर आप बेस अलग लोगे तो उसकी हाइट भी अलग हो जाएगी। इसका क्या मतलब है, आइए हम इस एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। यहां पर हमारे पास एक ट्रायंगल है एबीसी और इसमें हम बीसी को बेस मान रहे हैं। आप यहां पर देख सकते हैं कि बीसी को अगर हम बेस मानेंगे तो हाइट कुछ इस तरीके से आएगी। हाइट क्या होती है? हाइट का मतलब होता है कि ट्रायंगल कितना लंबा है या फिर कितना ऊंचा है। तो बीसी को बेस मानते हुए आपको ट्रायंगल की हाइट इतनी दिख रही है। अब एक सिंपल सा सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि अगर इस ट्रायंगल को हम रोटेट कर देंगे तो आप देख रहे हैं कि इसका बेस बदल जाएगा। अब आपको यह बताना है कि अगर बेस बदल गया है तो क्या हाइट भी बदल जाएगी? बिल्कुल बदल जाएगी। आप यहां पर देख सकते हैं कि अगर हमने एसी को बेस मान लिया तो हाइट इस तरीके से आ रही है। इस बार जो हाइट है वो एसी के बेस के लिए बनी है, तो ये हाइट भी इस ट्रायंगल की ही हाइट है। इसी तरीके से अगर हम ट्रायंगल को एक और बार रोटेट कर देंगे तो अलग बेस आएगा और अलग हाइट देखने को मिलेगी। यहां से आपने सीखा कि अलग-अलग बेस के हिसाब से अलग-अलग हाइट आती है। यह था हमारा कॉन्सेप्ट नंबर वन। अब हम देखते हैं कॉन्सेप्ट नंबर टू। कॉन्सेप्ट नंबर टू में आपको देखना है कि हमारे पास एंगल्स के बेसिस पर तीन तरीके के ट्रायंगल होते हैं। एक होता है एक्यूट ट्रायंगल, जिसमें सारे एंगल्स 90 डिग्री से कम के होते हैं, यानी कि एक्यूट एंगल्स होंगे। एक होता है हमारे पास राइट एंगल ट्रायंगल, जिसमें एक एंगल 90 डिग्री का होता है, बाकी के दो एंगल्स 90 से कम यानी कि एक्यूट होते हैं। और इसी तरीके से एक ट्रायंगल होता है हमारे पास ऑब्ट्यूज ट्रायंगल, जिसमें हम देखते हैं कि एक एंगल ऑब्ट्यूज होता है, यानी कि एक एंगल की वैल्यू 90 से ज्यादा रहेगी और बाकी के दो एंगल्स एक्यूट रहते हैं, यानी कि 90 से कम। अब इन तीनों ट्रायंगल्स में अगर आप हाइट फाइंड करने की कोशिश करोगे तो आपको दिखेगा कि हाइट ए से नीचे बीसी पर गिर रही है, यानी कि height of the triangle is inside the triangle, जो हाइट है वो ट्रायंगल के अंदर है।
इसी तरीके से अगर राइट एंगल ट्रायंगल की बात करें तो आप देखोगे कि ट्रायंगल की हाइट उस साइड के अलोंग ही आ रही है, जैसा कि आप इस एग्जांपल में देख रहे हैं कि ए से अगर हम हाइट डाल रहे हैं बीसी पर तो ए बी हमारी एक साइड भी है और ए बी ट्रायंगल की हाइट भी है। इसी तरीके से अगर हम ऑब्ट्यूस ट्रायंगल की हाइट निकालना चाहेंगे, यानी कि हम ए से बीसी पर परपेंडिकुलर डालना चाहेंगे, तो वो परपेंडिकुलर आपको ट्रायंगल से बाहर जाता दिखेगा। यहां से आप देख सकते हैं कि ऑब्ट्यूस ट्रायंगल की हाइट ट्रायंगल से बाहर लाई कर रही है, और ये पॉइंट आपको समझना जरूरी है। तो ये था हमारा कॉन्सेप्ट नंबर टू कि ऑब्ट्यूस ट्रायंगल की हाइट ट्रायंगल से बाहर लाई करती है, जैसा कि अभी आपने देखा था। कॉन्सेप्ट नंबर थ्री की हम बात करते हैं। कॉन्सेप्ट नंबर थ्री एक्चुअली में नाइन्थ क्लास की एक theorem है। इस theorem में हमको क्या सीखना है मैं आपको बता देता हूं। मान लीजिए हमारे पास ये दो पैरेलल लाइंस हैं। अब पैरेलल लाइंस की खासियत क्या होती है कि उनके बीच में जो दूरी होती है, यानी कि उनके बीच का डिस्टेंस हमेशा सेम रहेगा। स्टार्टिंग से लेके एंड तक जो लाइंस के बीच का डिस्टेंस है वो फिक्स रहने वाला है। इसका मतलब स्टार्टिंग में अगर डिस्टेंस h है तो आप देखेंगे कि वो डिस्टेंस h हर जगह रहेगा। तो हम मान लेते हैं कि इन दो लाइंस के बीच में डिस्टेंस h का है। अब इन दो लाइंस के बीच में मैंने एक लाइन सेगमेंट लिया AB, और AB से एक ट्रायंगल ऊपर की तरफ मैं बना रहा हूं। आप देख रहे हैं कि ABC एक ट्रायंगल मैंने बनाया है। इसी तरीके से अगर मैं ABC की जगह ABD triangle बनाता तो वो कुछ इस तरीके से बन सकता था। आप इस पॉइंट को कहीं पे भी ड्रॉ कर सकते हैं। कुल मिलाकर आपको दो अलग-अलग ट्रायंगल बनाने हैं, जिसमें आप देख रहे हैं कि दोनों ट्रायंगल्स का बेस सेम है और ऊपर वाला पॉइंट अलग-अलग है। अब हम इन दोनों ट्रायंगल्स का एरिया फाइंड करने की कोशिश करते हैं। तो जैसा अभी आपने देखा था कि हाइट ऑफ द ट्रायंगल हम इजीली फाइंड कर सकते हैं, और हाइट क्या होती है कि वो ट्रायंगल कितना ऊंचा है। तो इन दोनों ट्रायंगल्स की हाइट सेम है क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल्स सेम पैरेलल लाइंस के बीच में लाई कर रहे हैं। तो आप देख रहे हैं कि दोनों की ऊंचाई बराबर ही दिख रही है और इन दोनों का बेस ए बी है, ये भी आपको दिख रहा है। तो अगर हम इन दोनों ट्रायंगल्स का एरिया फाइंड करेंगे तो वो कितना आएगा? आप देखिए एरिया ऑफ एबीसी की अगर मैं बात करता हूं तो वो आ जाएगा half into base into height, और बेस की वैल्यू ए बी है और हाइट की वैल्यू पैरेलल लाइंस के बीच की जो हाइट है वही है, यानी कि एच है। इसी तरीके से अगर मैं area of triangle ABD find करता हूं तो आप देखेंगे कि हाफ इंटू बेस अभी भी ए बी ही है, तो half into A B into height अभी भी एच है, तो इंटू एच हमने लिख दिया। यहां से आप देख रहे हैं कि इन दोनों ट्रायंगल्स का एरिया सेम आया। तो ये एक theorem है जो आपको पता होनी चाहिए कि दो ट्रायंगल्स अगर सेम बेस पर लाई करते हैं और दोनों ट्रायंगल्स सेम पैरेलल लाइंस के बीच में है तो उन दोनों का एरिया हमेशा बराबर आएगा, जैसा कि आप इस केस में देख रहे हैं।
तो ये थे तीन कॉन्सेप्ट जो कि thales theorem समझने से पहले आपको अच्छे से आने चाहिए। तो अब हम thales theorem का प्रूफ देखते हैं। तो सबसे पहले हमको thales theorem का स्टेटमेंट समझना पड़ेगा। इसमें बोल रहा है if a line is drawn parallel to one side of a triangle to intersect the other two sides in distinct points, the other two sides are divided in the same ratio. अब इसका क्या मतलब है? इसमें बता रहा है कि अगर हम एक ट्रायंगल लेते हैं और उसमें एक लाइन ड्रॉ करते हैं जो कि किसी भी एक साइड के पैरेलल है, जैसा कि हमने ये ट्रायंगल ले रखा है ए बी सी और इसमें हमने डी ई एक साइड है जो कि बी सी के पैरेलल बनाई हुई है। तो thales theorem हमको सिखाती है कि डी और ई जो पॉइंट्स हैं वो ए बी को और ए सी को सेम रेशियो में डिवाइड करेंगे। इसका क्या मतलब है कि A D upon D B जो रेशियो आएगा वो ए ई अपॉन ई सी के बराबर होगा। तो thales theorem का सीधा सीधा ये कहना है कि अगर आप एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर दोगे तो वो पैरेलल लाइन ट्रायंगल की दो साइड्स को सेम रेशियो में डिवाइड कर देगी। तो आपको अब समझ में आ रहा होगा कि thales theorem का मतलब क्या होता है। अब हम इसका प्रूफ देख लेते हैं। तो हमको यहाँ पर प्रूफ करना है कि A D upon D B की value A E upon E C के बराबर है। आपको यहाँ पर चार लाइन सेगमेंट देखने मिल रहे हैं। हमको इस theorem को प्रूफ करने के लिए एरिया ऑफ ट्रायंगल्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा। आप देख रहे हैं कि ए डी को अगर मैं बेस मानूंगा तो मैं area of triangle A D E निकाल सकता हूँ। ये हमने कॉन्सेप्ट नंबर वन में सीखा था। इसी तरीके से मैं अगर ए ई को बेस लेता हूँ तो उससे भी मैं area of triangle A D E निकाल सकता हूँ। अब हमको बी डी को बेस लेते हुए एक बार एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना पड़ेगा, पर आप देख रहे हैं कि बी डी से तो कोई ट्रायंगल बन ही नहीं रहा है, इसीलिए हमने क्या किया, बी को ई से ज्वाइन कर दिया और इसी तरीके से हमने सी को भी डी से ज्वाइन कर दिया है। तो आप देखिए कि ट्रायंगल बी डी ई और ट्रायंगल सी डी ई हमारे पास आ चुका है। अब हम इन चारों ट्रायंगल्स का एरिया फाइंड करते हैं और इससे हम अपनी thales theorem प्रूव कर लेंगे। हमने सबसे पहले area of triangle A D E find किया जो कि आएगा half into base into height. और अब आप समझ ही रहे हैं कि हमको बेस कौन सा लेना है, ए डी का बेस लेना है। ए डी बेस लेने के लिए हमने ई से ए डी पर हाइट ड्रॉ करी जो कि आ गई ई एन। तो इस तरीके से area of triangle A D E कितना आ चुका है, half into base A D into height E N. अब हम area of triangle B D E निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि बी डी ई एक ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल है और हमने कॉन्सेप्ट नंबर टू में पढ़ा था कि ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल की जो हाइट होती है वो उस ट्रायंगल के बाहर जाती है। तो इसीलिए आप देख सकते हैं कि E N B D E triangle की भी हाइट हो जाएगी। तो area of triangle B D E अगर हमने बी डी को बेस लिया है तो कितना आएगा, Half into base B D into height E N. तो आप देख सकते हैं कि टू प्रूफ में हमको A D upon D B का रेशो चाहिए, इसीलिए हम ये जो दो एरिया निकाले हैं इन दोनों का रेशो ले लेते हैं। आप देख रहे हैं कि हाफ से हाफ कट जाएगा और ई एन से ई एन कट जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा, area of triangle A D E upon area of triangle B D E is equal to A D upon D B. Same इसी तरीके से हम area of triangle A D E, A E को बेस मानते हुए भी निकाल सकते हैं। उसके लिए हमको डी से ए ई पर हाइट ड्रॉ करनी पड़ेगी, तो हमने डी एम हाइट ड्रॉ कर दी है ट्रायंगल ए डी ई की। अब area of triangle A D E A E base से क्या आएगा, half into base A E into height D M. इसी तरीके से अब हम area of triangle D E C की बात करें तो आप बोलोगे कि D E C obtuse angle triangle है, इसीलिए उसकी हाइट ट्रायंगल से बाहर जाएगी, तो D M is also the height of the triangle D E C. तो area of triangle D E C कितना आ जाएगा, हाफ इंटू बेस हम ई सी को लेंगे और हाइट हमारे पास आ गई D M. Area of triangle D E C आ चुका है half into E C into D M. अब पिछली बार की तरह ही हमको एरिया ऑफ ए डी ई और डी ई सी का रेशो लेना पड़ेगा। तो रेशो लेने के बाद आप देखेंगे कि हाफ से हाफ कट जाएगा और डी एम से डी एम कट जाएगा, तो area of A D E upon area of D E C की वैल्यू आ चुकी है ए ई अपॉन ई सी। यहाँ से आप देख रहे हैं कि हमने टू प्रूफ का एल एच एस बना लिया है और टू प्रूफ का आर एच एस बना लिया है। अब नेक्स्ट स्टेप में हमको इन दोनों को बराबर करना पड़ेगा। बराबर करने के लिए हम अपने कॉन्सेप्ट नंबर थ्री का इस्तेमाल करेंगे, जिसमें हमने सीखा था कि दो ट्रायंगल्स अगर सेम बेस पे हैं और सेम पैरेलल लाइंस के बीच में लाई करते हैं तो उन दोनों का एरिया बराबर आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ट्रायंगल बी डी ई और ट्रायंगल सी डी ई दोनों का बेस सेम है जो कि ई डी है, और ये दोनों triangle same parallel lines E D और बी सी के बीच में लाई कर रहे हैं। इसका मतलब इनकी जो हाइट्स होंगी वो सेम होंगी। तो हम बोल सकते हैं कि area of triangle B D E is equal to area of triangle D E C. अब ये दोनों ट्रायंगल्स का एरिया इक्वल करने के बाद आप देख सकते हैं कि A D upon D B A E upon E C के बराबर हो चुका है, क्योंकि हम बी डी ई को डी ई सी से रिप्लेस कर सकते हैं। इसका मतलब ये दोनों रेशो सेम है और इस तरीके से A D upon D B is equal to A E upon E C हो चुका है, जो कि हमको thales theorem में प्रूव करना था। तो इस तरीके से हम thales theorem को प्रूव करते हैं। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा।
तो वीडियो कैसा लगा आप COMMENT करके ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो से कुछ सीखने मिला है और आपको वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को LIKE कर दीजिए और इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए। अगर आप कुछ बात करना चाहते हैं या फिर आपके कोई डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आ रही होगी। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।